आगस्ट की महिना है इस महिना में गुलाब के क्यार कैसा होना चाहिए क्यूंकि इस टाइम में हमारा जो गुलाब है गुलाब की पोधा डर्मेंसी में जाने के तयारी करते है इस महिना में हमारा गुलाब के क्यार सही धंग से ना हो तो गुलाब पोधे में आने वाले ठंडाई की टाइम बहुत सारे फूल नहीं खीलेंगे आज इस वीडियो में हम जानेंगे अगस्ट के महिना में गुलाब के क्यार कैसा होना चाहिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं हाई फ्रेंड्स वेलकम टू प्लांटो केयर मैं हूँ आपका गाड़ना दोस्त बिपलब पहला बात है डर्मेंसी क्या है डर्मेंसी है पोधे की सुप्त बस्ता केवल गुलावी नहीं हर पोधे के एक डर्मेंसी पिरियर्ड होते है उस टाइम में उस पोधे कुस टाइम के लिए सुप्त बस्ता में चले जाते है एक अच्छा गड़नार को इस सुप्त बस्ता की बारे में अच्छा जानकारी होना चाहिए अगर इसकी बारे में हम जानकारी नहीं रखते तो हमारी गुलाब की पोधे अच्छा नहीं बनता तो आज का जानकारी इसकी बारे में नहीं है इसके बारे में अलग से वीडियो हम बनाएंगे आज की वीडियो में हम जानेंगे आगस्ट के महिना में गुलाब के क्यार कैसा होना चाहिए इस टाइम से ही गुलाब की पोधे में पानी की जो रिकार्मेंट है उधीरे धीरे कौम हने लगते है इसलिए हमें भी कौम पानी देना है अगर इस टाइम हम ज़्यादा पानी दे दू तो गुलाब की पोधे में फंगास की वीमारी आ जाएगा ब्लाक स्पोट होगा और डाइबेग भी आ जाएगा इसलिए हमें शोच समझ के पानी देना है अगस्ट की महिना में गुलाब की पोधे में कोई भी जईविक फर्टिलाइजर हमें नहीं देना है अगर इस महिना में कोई भी जईविक फर्टिलाइजर दे दू तो गुलाब की पोधे में फंगास की वीमारी आ जाएगा इसलिए हमें chemical fertilizer ही इस्तिमल करना है और खाद की जो quantity है ओ भी हमें धीरे-धीरे कम करना पड़ेगा क्योंकि हमारा पोधे को जो requirement रहते हैं खाद की धीरे-धीरे कम हो रहा है अगर इस टाइम हम ज्यादा fertilizer दे दू तो पोधे में परिशानी आ जाएगा पोधे में blind shoot आएगा इसलिए हमें fertilizer की बाड़े में भी ज्यादा धायन देना है जुलाई की महिना में हम एक 10 इंच पठ में 1260 एन पी के 1260 एक ग्राम करके हपते में दो दिन दिये थे लेकिन अगस्ट की महिना में हम 1260 देंगे हपते में दो दिन ही देंगे लेकिन आधा ग्राम करके देंगे ऐसा ही चलेगा इस अगस्ट महिना में और NPK 1919-19 भी देंगे हफ्ते में एक दिन पहले एक ग्रम करके देते थे अभी आधा ग्रम करके देंगे एक पठ में ऐसे ही फार्टिलाइजर हम इस्तिमल करेंगे अगस्ट के महिना में इसके इलावा माइक्रो निट्रेंट भी इस्तिमल करेंगे जैसे जैसे इस्तिमल कर रहे थे और जिस परिमन में इस्तिमल कर रहे थे उस परिमान में ऐसे ही इस्तिमल करना चाहिए अगस्ट के महिना में अगस्ट के महिना में माईक्रो नीट्रेंट की कोई भी कमी नहीं होना चाहिए बरसत के मौसम है इसलिए ज़ादा पानी गिरेगा और हमारा जो मीडिया है ओ भी गिला रहेगा इसलिए पोधे में फंगास की बीमारी लगने की चांस बहुत ज़ादा है इसलिए हमें fungicide जरुर इस्तेमल करना है हफ्ते में एक बार हमें fungicide स्प्रे करना है लेकिन एक fungicide नहीं हम recommend करेंगे दो fungicide आप जरुर रखना ज्यादा महेंगी fungicide नहीं देना है कम कीमत की fungicide देने से ही कम चल जाएगा आप साफ fungicide रखिए और टाटा की master fungicide रखिए और ये दोनों fungicide आप घूमा फिरा के स्प्रे करना टाटा की master एक लिटर पानी में देर से दो ग्राम मिला के स्प्रे करना और दुसरे हफ्ते में साफ fungicide एक लिटर पानी में दो ग्राम मिला के स्प्रे करना ऐसा घुमा फिरा के इस पे करने से फांगिसाइट की जो रेजल्ट है बढ़िया आते है अगस्ट की महिना में हमारा गुलाब पोधे में कोई भी इनसिक्टिसाइट यूज नहीं करना है और मकर नाशक भी इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हम ये चाहते हैं हमारा पोधे में अविकीरा की एटाक हो जाए और मकड की भी एटाक हो जाए इस टाइम मकड की एटाक ज्यादा होता नहीं फिर भी हम कोई भी मकड नाश्रोक स्प्रे नहीं करेंगे इस टाइम कोई भी PGR हमें इस्तेमाल नहीं करना है क्यूंकि हमारा गुलाब की पोधा धीरे धीरे डर्मनसी के तरफ आगे बढ़ रहा है कोई भी PGR इस टाइम अगर इस्तिमाल करे तो पोधे में ज्यादा ब्रांच आ जाएगा ओ हम नहीं चाहते है तो एही है आगस्ट की महिना में गुलाब की केर इसके बाड़े में आपके मन में कोई भी सोच है तो आप कमेंट सेक्षन में लिख सकते है वीजियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करना और ऐसा वीजियो दो बड़ा पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना आप भी आपका पोधे के तरहा खुश रहिए स्वस्त रहिए धन्यवाद